नगर पंचाइट बिहिपूर्वा कस्वे के में चोराहे पर राजु सोनी ज्वेलर्स के दुकान पर उचपको त्वारा पांच सोनी की चैन 70 ग्राम कीमत लगभग 5 लाख चूड़ी करने का मामला प्रकाश माया दुकानदान ने बताये कि करेबी 11 बजे मेरी दुकान पर एक महला पुरुष ग्राहा के रूप में दुकान पर आये थें तथा सोनी की चैन दिखाने को कहा मैंने चेन दिखाई और अन्ने कई ज्वेलर्स देखने लगे उसी के दोरान उन लोगों ने मेरी 5 थान सोनी की चैन लगभग 70 ग्राम गाइब कर दिया इसकी जानकारी मुझे उनके दुकान से चले जाने के बाद समान रखने की वक्त हुई जिसकी मैंने ततकाल दुकान में लगे CCTV कैमरे में देखना चाहा तथा उनकी तलास करना शुरू कर दी पर अन्तु दिखाई नहीं दी कैमरे में उनकी फोचो कैद हो गई जिसकी सूशना मेरे दुवारा थाना मोधिपूर को दी गई है पुलिस ने मौके पर पहुँश कर निरिक्षन किया घटना के विसाय पर थाना प्रकार प्रभारी राकेश पांडे ने बताए कि सूशना मिली है ततकाल मौके पर पहुँश कर निरिक्षन किया गया दुकान में लेके CCTV कैमरे की फोटेस के अधार पर चारू की तलास की जा रही है नहीं फुर्वा से रईश खान की खास रिपोर्ट उसको हाथ में ले रहे हैं उसके बाद में। और इसके बाद धाला भी देखें दिश्में कै और इसलिए हमारे पैफरे जो पहले उने त्यब्ने जिमाग से उतर लिया ना वाद कि एक चैन एक जाला का जो एक दामान से पूछें तो आपने पुलिस इतला दी हैं तो पुलिस आयत की आप की तो पुलिस आयत की आपके आप सिची टीवी कैमरा भी लगा हुआ है जी उनका फोटो को सब अधिया भूपी देंटे से तो अब पचानते रही हों तो नहीं वह सब बाहिए तो एली बार में देखता हुआ है जी